Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज हम डिस्कस करने वाले हैं करंट अफेयर। करंट अफेयर की ये हमारी जो है सोलहवीं video है। पंद्रह video ऑलरेडी अपलोड कर दिए मैंने, अगर आपने वो नहीं देखी तो आप उसे देख सकते हैं। और अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं ugc net paper 1 के लिए तो आप हमारी प्लेलिस्ट पे जा सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। ugc net paper 1 के नाम से हमारी अलग प्लेलिस्ट है जहां पर आपको हर एक टॉपिक पर वीडियोस मिल जाएंगी। तो ये video अगर आपको पसंद आती हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें ताकि आ, ऐसी ऐसी वीडियोस की update जो है आपको मिलते रहे। तो आज का पहला जो सवाल है वो ये है कि वह देश जहां भीम यूपीआई को लॉन्च किया गया है, ठीक है, हाल ही में जो है यूपीआई भीम यूपीआई को लॉन्च किया गया है भूटान में। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका करेक्ट आंसर है भूटान में। भूटान की राजधानी है थिम्पू, ठीक है, भूटान की राजधानी है थिम्पू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सितंबर 2020 को बहुउपयोगी माइक्रोप्रोसेसर चिप मौसिक है, ठीक है, मौसिक बनाए जाने की घोषणा किसके द्वारा की गई है? तो ये जो चिप है माइक्रोप्रोसेसर चिप मौसिक, इस इसको बनाने की जो घोषणा है वो की है आईआईटी मद्रास ने। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है, आईआईटी मद्रास। जितने भी क्वेश्चंस मैं आपको कराता हूं ये सभी क्वेश्चन जो हैं सुपर इंपॉर्टेंट है आपके सभी एकेडमिक एग्जाम्स के लिए, ठीक है। तो इस video को ज़रूर एंड तक देखें, ना सिर्फ ये video बल्कि पहले की जो वीडियोस हैं अगर आप लोग देख लेते हैं तो आपके सभी जो करंट अफेयर के क्वेश्चंस है वो यहीं से आएंगे। तो क्वेश्चन ये है नेक्स्ट कि हाल में ही या हाल ही में संस्कृति मंत्रालय द्वारा घोषित, ठीक है, घोषित भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की सात नहीं यहाँ पर सात नई सर्कल कौन सी है, ठीक है, सात नई सर्कल कौन सी है? तो यहाँ पर क्योंकि ऑप्शन अगर हम देखें तो त्रिची भी इसमें शामिल है, रायगंज भी इसमें शामिल है और जबलपुर भी इसमें शामिल है, तो इसका सही आंसर है option number D, option number D. तो सात के साथ आपको जो है याद रखने हैं, ठीक है, जो कि अभी हाल ही में संस्कृति मंत्रालय द्वारा घोषित किए गए हैं, ठीक है। तो ये कौन से हैं सात सर्कल? तो त्रिची हो गया, रायगंज हो गया, जबलपुर हो गया, ठीक है। और इसके बाद आपको याद रखना है राजकोट, ठीक है, झांसी, मेरठ, हम्पी, ठीक है, ये चारों के नाम भी आपको याद रखने हैं, सुपर इंपॉर्टेंट है, ये exam में पूछे जा सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नई शिक्षा नीति को लागू करने वाले या वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? ठीक है, पहला राज्य कौन सा है? आई होप कि इसका क्वेश्चन का आंसर जो है आपने गेस कर लिया होगा। ठीक है, नई शिक्षा नीति पे मैंने ऑलरेडी video बना रखी है, अगर आपने वो video नहीं देखी है तो आप उसे ज़रूर देख लें, क्योंकि उसमें जो है मैंने सभी जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं नई शिक्षा नीति के ऊपर वो सभी उसमें इंक्लूड किए हैं। ठीक है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है और आप जो है हमारी प्लेलिस्ट में जाकर भी इसे देख सकते हैं। ठीक है, तो सही आंसर जो है इसका वो है Himachal Pradesh, option number D. Himachal Pradesh ने सबसे पहले नई शिक्षा नीति को अपने राज्य में लागू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर प्रदेश का पहला आयुष विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित होगा? ठीक है, आयुष विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित होगा? तो आयुष विश्वविद्यालय क्या होता है? जहाँ पर आयुर्वेद वगैरह का ज्ञान जो है दिया जाता है। ठीक है, आयुर्वेद से जुड़ा होता जुड़ा होता है ये विश्वविद्यालय। तो इस विश्वविद्यालय के बारे में जो घोषणा की है वो की है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने। ठीक है, योगी आदित्यनाथ ने। और ये जो आयुष विश्वविद्यालय है ये बनाया जाएगा गोरखपुर में। ठीक है, ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट आंसर है गोरखपुर। और अगर पूछे गोरखपुर में कहाँ, तो आपको याद रखना है चोरा चोरी नामक स्थान पर। चोरा चोरी नामक स्थान पर जो है इसे बनाया जाएगा। और ये जो आयुष विश्वविद्यालय होगा ये किस के नाम पर होगा, तो ये भी आपको याद रखना है गुरु गोरक्षनाथ के नाम पर जो है ये विश्वविद्यालय होगा। ठीक है, गुरु गोरक्षनाथ आयुष विश्वविद्यालय इसका पूरा नाम होगा। ठीक है, सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं, ये सुपर इंपॉर्टेंट है। ठीक है, कहाँ खुलेगा, किस राज्य में, तो यूपी में। यूपी में किस जिले में अगर पूछे तो गोरखपुर, किस स्थान पर तो चोरा चोरी, किसके नाम पर तो गुरु गोरक्षनाथ के नाम पर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है राष्ट्रीय युवा सांसद, ठीक है, राष्ट्रीय युवा सांसद पुरस्कार 2021 प्राप्त किया है। ठीक है, किसे मिला है राष्ट्रीय युवा सांसद पुरस्कार? देखिए video अगर पसंद आ रही हो तो लाइक जरूर कर लें, ठीक है, ताकि जो है ऐसी वीडियोस आपको मिलते रहें। सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। ठीक है, आई होप कि आंसर गैस कर लिया होगा आप लोगों ने। राष्ट्रीय युवा सांसद पुरस्कार जो है ये दिया गया है मुदिता मिश्रा को। Option number A correct answer है मुदिता मिश्रा। ये किस राज्य की हैं? तो ये है उत्तर प्रदेश की। ठीक है, उत्तर प्रदेश की।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली ऑस्कर विजेता जिसका अभी हाल ही में निधन हुआ वह कौन है? लक्ष्मी जय रानी, भानु अथैया, भावना देवी या फिर श्रीदेवी? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, भानु अथैया। ठीक है, भानु अथैया जो हैं इन्हें भारत का सबसे पहला ऑस्कर जो है मिला था, ठीक है, जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया। क्या आप बता सकते हैं कि जो भानु अथैया हैं ये भारत के किस राज्य से संबंधित हैं? ये आपके लिए क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर मुझे जरूर बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेजन के नए सीईओ कौन हैं? ठीक है, पहले जो अमेजन को के जो सीईओ थे वो थे जेफ बेजोस। ठीक है, जेफ बेजोस। अभी हाल ही में जो आ, एक लिस्ट आई थी, फॉर्चून की लिस्ट आई थी शायद, उसमें सबसे अमीर व्यक्ति जो है पूरे विश्व में वो जेफ बेजोस घोषित किए गए थे। ठीक है ना, तो ये जो है अमेजॉन के संस्थापक हैं जेफ बेजोस, और अभी हाल ही में जो है इन्होंने अपने सीईओ के पद से इस्तीफा दे दिया और इस समय जो नई अमेजन की सीईओ बनी है वो है एंडी जैसी। ठीक है, एंडी जैसी जो है वो नई अमेजन की सीईओ हैं। सत्य नडेला के बारे में बता दें, सत्य नडेला जो है ये माइक्रोसॉफ्ट कंपनी जो है माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ नियुक्त हुए हैं। ठीक है, सीईओ हैं माइक्रोसॉफ्ट के सत्य नडेला। और अगर आपसे पूछे सुंदर पिचई के बारे में, सुंदर पिचई, तो सुंदर पिचई जो हैं ये भी भारतीय मूल के हैं और ये हैं सीईओ गूगल के। ठीक है, गूगल के सीईओ हैं। और एलन मस्क की अगर हम बात करें तो एलन मस्क भी जो हैं ये भी भारत में सॉरी विश्व में जो है सबसे अमीर व्यक्तियों की लिस्ट में आते हैं। एलन मस्क जो हैं ये संस्थापक हैं टेस्ला के। ठीक है, टेस्ला टेस्ला के संस्थापक हैं एलन मस्क, ये भी आपको जो है याद रखना है। तो इफेक्ट्स आपको याद रखने हैं सारे जितने मैंने आपको बताए हैं। जेफ बेजोस जो हैं संस्थापक हैं अमेजन के और इन्होंने सीईओ पद से इस्तीफा दे दिया, उसकी जगह पर एंडी जैसी इस समय जो है अमेजन की सीईओ हैं। माइक्रोसॉफ्ट की जो सीईओ हैं वो हैं सत्य नडेला, सुंदर पिचई हैं गूगल के सीईओ और एलन मस्क हैं टेस्ला के सीईओ। ठीक है, ओके, सो आज का video यहीं तक। आई होप कि ये video आपको पसंद आया होगा। जितने भी फैक्ट्स होते हैं वो मैं आपको क्वेश्चन के रूप में जो है आप तक लेके आता हूँ, ठीक है। ज़्यादा बड़ी video मैं इसलिए नहीं बनाता हूँ क्योंकि कोई पसंद नहीं करता बड़ी video देखना। तो हर दिन जो है अगर मैं आपको छः या सात सात क्वेश्चन भी करवाता हूँ तो इस हिसाब से दस दिन में आप सत्तर क्वेश्चंस करते हैं। आई होप कि ऐसे क्वेश्चंस आपको याद भी हो जाते होंगे क्योंकि हम थोड़ा-थोड़ा जो है क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। मैं चाहूँ तो इसे दो video में पूरे करंट अफेयर कवर करवा सकता हूँ, लेकिन उसमें प्रॉब्लम ये है कि वो जो है उतना कारगर साबित नहीं होगा, तो इसलिए जो है छोटी-छोटी वीडियोस जो हैं आप तक लाई जाती हैं। इसकी थीम क्या थी, ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, teaching at the heart of education recovery. ये इस साल की थीम थी विश्व शिक्षक दिवस पर। और विश्व शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है, तो याद रखना है आपको, ये मनाया जाता है पाँच अक्टूबर को, ठीक है, पाँच अक्टूबर को मनाया जाता है विश्व, विश्व शिक्षक दिवस। लेकिन अगर आपसे पूछे कि राष्ट्रीय शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है, तो राष्ट्रीय शिक्षक दिवस जो है वो मनाया जाता है पाँच सितंबर को, ठीक है, पाँच सितंबर को। इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है, विश्व वाला पाँच अक्टूबर और जो है राष्ट्रीय वाला वो पाँच सितंबर को, ठीक है। तो विश्व शिक्षक दिवस की थीम थी teaching at the heart of education recovery. और अगर आपसे पूछे कि अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस के बारे में, तो ये कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है आठ सितंबर को, ठीक है, आठ सितंबर को। और इस बार की थीम इसकी क्या थी, तो याद रखना है आपको, इस बार इसकी थीम थी लिटरेसी, ठीक है, literacy for a human centred recovery, ठीक है ना, रिकवर है यहाँ पर, ठीक है, रिकवर करके है। तो ये इस बार की थीम थी, literacy for a human, for a human centred recover, ठीक है। और इसके आगे भी था narrow, narrowing the digital divide, digital divide. तो काफ़ी बड़ी थीम थी इस बार की, ठीक है। तो इतना आपको याद रखना है, आपको शॉर्ट में बस इतना याद रखना है कि लिटरेसी, ठीक है, literacy for a human centred recover, ठीक है, ये इसका शॉर्ट में आपको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नई दिल्ली विश्व पुस्तक मेला 2021 की थीम क्या थी? देखिए नई दिल्ली विश्व पुस्तक मेला इस साल नहीं लगा था, ठीक है, तो इस साल जो है वर्चुअली इसका उद्घाटन वगैरह किया गया था, पब्लिक के लिए नहीं खोला गया था। तो इस बार की थीम जो थी इसकी वो थी राष्ट्रीय शिक्षा नीति, ठीक है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। नई दिल्ली में लगता है विश्व पुस्तक मेला, जहां पर आपको जो है विश्व की सभी पुस्तकें जो हैं उनके स्टॉल वहां पर मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि राष्ट्रीय पाठ्यक्रम की रूपरेखा तैयार करने हेतु राष्ट्रीय संचालन समिति का गठन किया गया, जिसके अध्यक्ष हैं। तो कौन अध्यक्ष है? देखिए जो राष्ट्रीय हमारा पाठ्यक्रम है उसको बदलने के लिए अब सरकार ने निर्णय लिया है, तो उसके लिए जो है एक समिति बनाई गई है जो ये ये डिसाइड करेगी कि क्या-क्या बदलाव करने हैं पाठ्यक्रम में और क्या-क्या नहीं करने हैं। तो इस समिति के जो अध्यक्ष बनाए गए हैं वो हैं doctor K Kasturi Rangan. Option number A है इसका करेक्ट आंसर, ठीक है। डॉक्टर के कस्तूरी रंजन ये वही हैं जिन्होंने राष्ट्रीय शिक्षा नीति का मसौदा जो है तैयार किया था, ठीक है, डॉक्टर के कस्तूरी रंजन। और ये जो कमेटी है ये किसने बनाई है? तो ये बनाई गई है शिक्षा मंत्रालय के द्वारा, ठीक है, शिक्षा मंत्रालय के द्वारा। और शिक्षा मंत्री कौन है इस समय? तो धर्मेंद्र प्रधान, ठीक है, धर्मेंद्र प्रधान। यह समिति कब बनी? तो 21 सितंबर 2021 को, ठीक है। ये पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, ठीक है। वीडियो वीडियो अगर पसंद आ रही हो तो लाइक जरूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें ताकि ऐसी करंट अफेयर्स की वीडियोस जो है आपको मिलते रहे। और अगर आप तैयारी कर रहे हैं ugc net paper 1 के लिए तो आप हमारी प्लेलिस्ट को फॉलो करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। पूरी प्लेलिस्ट की वीडियोस जो है आपको वहाँ पर मिल जाएगी अगर आप तैयारी कर रहे हैं ugc net paper 1 के लिए तो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि विश्व का सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट कहाँ लगाया गया है? ठीक है, फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट, ठीक है, जो सूरज की रोशनी होती है यानी जो सूरज से जो ऊर्जा प्राप्त होती है उससे हम जो बिजली बनाते हैं उसे हम कहते हैं सोलर लाइट या सोलर प्रोजेक्ट। तो इस समय जो है फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट बनाया गया है, यानी जो नदी होती है नदी के ऊपर जो है जो सूरज की किरणें आती हैं उसका इस्तेमाल किया जाएगा, ठीक है। तो इस प्रोजेक्ट के तहत तो ये कहाँ लगाया गया है? ये लगाया गया है मध्य प्रदेश में। ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट आंसर है मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में कहाँ? तो याद रखना आपको खांडवा जिले में, खांडवा जिले में ये डिस्ट्रिक्ट है वहाँ का खांडवा। और किस नदी पर? तो नदी आपको याद रखना है नर्मदा नदी पर, नर्मदा नदी पर एक बांध है जिसका नाम है ओकेश्वर बांध, ओकेश्वर बांध यहाँ पर जो है ये लगाया जाएगा और ये 600 मेगावाट जो है बिजली उत्पादन करेगा। और इस प्रोजेक्ट में जो सरकार ने खर्चा किया है वो है 3000 करोड़ रुपए, ठीक है, 3000 करोड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार किसे दिया गया? ठीक है, गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार इस साल का तो नहीं मिला है, तो पिछले साल का यानी 2020 का आपको बता रहा हूं मैं, ठीक है, 2020 का। तो गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार 2020 इस बार दिया गया है सेल को। Option number A correct answer है, SAIL इसका पूरा नाम है। हिंदी में अगर मैं आपको बताऊं तो हिंदी में इसको कहते हैं भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड, ठीक है, भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड। ओके, और एक दो प्राइज और, और याद रखने आपको, जैसे कि Stockholm, Stockholm junior, junior water prize जो है 2021 ये किसे दिया गया है? तो स्टॉकहोम जूनियर वाटर प्राइज 2021 जो है इस बार दिया गया है भारतीय मूल की अमेरिकी निवासी ईशानी झा को, ईशानी झा को दिया गया इस बार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्रिप्टो करेंसी, ठीक है, क्रिप्टो करेंसी बिटकॉइन को कानूनी दर्जा प्रदान करने वाला देश कौन सा है? तो बिटकॉइन जो कि एक इंटरनेशनल करेंसी है, ठीक है, जिसे ना तो टच किया जा सकता है और ना ही इसे जो है किसी देश में वैसे इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन ऑनलाइन सामान को ख़रीदने, लेने देने और काफ़ी सारे इलीगल काम के लिए जो है इस करेंसी का इस्तेमाल अब किया जाने लग गया है, जिससे इसकी वैल्यू जो है काफ़ी बढ़ गई है। तो ये देश है अल सल्वाडोर। अल सल्वाडोर ने इस करेंसी को अब जो है कानूनी दर्जा प्रदान कर दिया गया है, ठीक है। अब यहाँ इस देश में ये करेंसी जो है वो वैलिड मानी जाएगी, ठीक है, बिटकॉइन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी शांति पुरस्कार 2021 किसे प्रदान किया गया? ठीक है, किसे प्रदान किया गया? तो सही जो आंसर इसका वो है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, शेख मुजीबुर रहमान को। शेख मुजीबुर रहमान को, इसे इन्हें बंगबंधु भी कहते हैं, ठीक है, बंगबंधु। और ये जो थे ये बांग्लादेश के पहले प्रधानमंत्री थे, ठीक है, बांग्लादेश के पहले प्रधानमंत्री थे।
और बांग्लादेश की राजधानी है ढाका और यहाँ की जो करेंसी है वो है टका। और जो ये शेख मुजीबुर रहमान है, इन्हीं की बेटी है इस समय शेख हसीना, जो कि वहाँ की प्रधानमंत्री है। ठीक है, शेख हसीना इस समय बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं, वो इन्हीं की बेटी हैं। ओके, तो आज की वीडियो में इतना ही। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो एक बार फिर से ज़रूर कर देना। और पीडीएफ के लिए मैं बता दूं, टेलीग्राम ग्रुप पे चले जाएं। टेलीग्राम का जो हमारे चैनल का नाम है वो है study with us पीडीएफ। जब आप ये सर्च करेंगे, स्पेस नहीं देना है आपको किसी भी तरह का, study with us जब आप टेलीग्राम पे जाकर सर्च करेंगे तो हमारे चैनल का लोगो आ जाएगा। वही हमारा चैनल है, बस उसी को आपको ज्वाइन कर लेना है। वहीं पर जितने भी नोट्स होते हैं, जितने भी नोटिस होते हैं, जितने भी पीडीएफ्स होती हैं, वहीं पर ही आपको मिल जाएगी। ठीक है, सो आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.